चावल की कीमतों में जोरदार तेजी। पिछले कुछ दिनों से चावल की कीमतों में लगातार तेजी देखने को मिल रही है। दरअसल भारत ने पिछले दिनों टूटे चावल के निर्यात पर बैन लगा दिया था। इसके अलावा कई अन्य किस्मों के निर्यात पर भी टैक्स को 20 फीसदी कर दिया था। इससे बाजार में भारतीय चावल की कीमतें बढ़ गई हैं और दुनिया भर में संकट गहराने की आशंका बनती दिखाई दी है। एशियाई देशों समेत दुनिया के कई मुल्कों ने भारत की बजाय अब चावल खरीद के लिए दूसरे देशों का रुख करना शुरू कर दिया है। लेकिन संकट ये है कि दूसरे देशों में हालात का फायदा उठाते हुए ज़्यादा कीमत वसूलनी शुरू कर दी है। वहीं इस साल भारत के चावल निर्यात में 25 फीसद तक की कमी आने की संभावना जताई गई है। भारत सरकार ने बैन और टैक्स में इजाफे का फैसला लेते हुए कहा था कि देश में इस बार बुआई कम हुई है और लेट भी है, इसलिए घरेलू स्तर पर संकट से बचने के लिए ये फैसला लिया गया है। राइस export एसोसिएशन का कहना है कि कस्टम ड्यूटी में इजाफे से भारत का चावल महँगा हो गया है। इस साल export में पाँच मिलियन टन तक की कमी आ सकती है। इस साल भारत से चावल के निर्यात का आंकड़ा 16.2 मिलियन टन तक ही सीमित रह सकता है। आपको बता दें कि बीते बीते वित्त वर्ष में भारत से चावल का निर्यात रिकॉर्ड स्तर पर पहुँचते हुए 21.2 मिलियन टन हो गया था। भारत का चावल निर्यात भारत के बाद आने वाले चार अन्य देशों के कुल आयात से भी ज्यादा था। भारत के बाद थाईलैंड, वियतनाम, पाकिस्तान और अमेरिका चावल के सबसे बड़े निर्यातक देशों में हैं। एक्सपर्ट्स का कहना है कि भारत के फैसले की वजह से एशिया समेत दुनिया भर के बाजारों में चावल की कीमतें बढ़ जाएँगी। भारतीय बैन के पाँच दिनों में ही कीमतों में चार से पाँच फीसदी तक का इजाफा हो चुका है। आने वाले दिनों में ये और ज्यादा हो सकता है। भारत के बैन के बाद वियतनाम और थाईलैंड जैसे देशों ने व्हाइट राइस की कीमत में भी बढ़ोतरी कर दी है। आपको बता दें कि भारत ने जून में गेहूँ के export पर भी रोक लगा दी थी, जिस पर यूरोपियन यूनियन समेत कई देशों ने ऐतराज जताया था। लेकिन भारत ने जवाब देते हुए कहा था कि अमीर देश खाद्यान्न की खरीद कर लेते हैं और फिर गरीब देशों की जरूरत पर उन्हें नहीं मिल पाता। भारत ने कहा था कि हमने अपने और पड़ोसी देशों की खाद्य सुरक्षा के लिए ये फैसला लिया है। Bureau report, Market Times TV.